दोस्तों, अगर आप भी मथुरा के अंदर श्री कृष्ण जन्मभूमि को आप यहाँ पे विजिट करना चाहते हैं तो उसके लिए बेस्ट रूट क्या रहेगा? अगर आप वृंदावन से आ रहे हैं या फिर मथुरा से आ रहे हैं तो किस टाइम आप आपको आना है, कैसे आपको एंट्री मिलेगी और क्या-क्या आपको अंदर देखने को मिलेगा, उससे जुड़ी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साथ ही दोस्तों, चैनल पे फर्स्ट टाइम सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो देखिए दोस्तों, श्री कृष्ण जन्मभूमि को विजिट करने के लिए अगर आप रेल से आए हैं तो आपको मथुरा स्टेशन पे उतरना है, वहाँ से आप रिक्शा कर सकते हैं, जो कि आपका मथुरा से श्री कृष्ण जन्मभूमि जो डिस्टेंस पड़ती है वो चार किलोमीटर है। तो आपको बीस रुपये पर पर्सन आपका ई रिक्शा वाला ले लेगा, तो आपको वो सीधा श्री कृष्ण जन्मभूमि के पास उतार देगा, सौ मीटर दूर आपको श्री कृष्ण जन्मभूमि मिल जाएगी। साथ ही बात करें, अगर आप वृंदावन से आ रहे हैं तो आपको वृंदावन से सीधा ऑटो मिल जाएगा, जो आपको बीस रुपये ही लेगा चार्ज, और वो आपको सीधा कृष्ण जन्मभूमि के पास आपको ड्रॉप कर देगा। तो देखिए, कृष्ण जन्मभूमि के पास आ जाने के बाद यहाँ से आपको सौ मीटर अंदर चलना होता है, जहाँ पे आपको श्री कृष्ण जन्मभूमि का मेन द्वार देखने को मिलता है। इस बीच में देखिए आपको काफ़ी सारी शॉप मिल जाएंगी, जहाँ पे आप शॉपिंग कर सकते हैं। साथ में आपको यहाँ पे देखिए ब्रिजवासी पेड़े वाले मिल जाएंगे, तो काफ़ी सारी यहाँ पे पेड़े वाली दुकान है, तो यहाँ पे आप कचौरियाँ और पेड़े आप खा सकते हैं। अगर मॉर्निंग टाइम में आप यहाँ पे विजिट कर रहे हैं तो आपको खाने के लिए, आपको ब्रेकफास्ट के लिए यहाँ पे आपको आराम से कचौड़ियाँ मिल जाएंगी और पेड़े मिल जाएंगे। साथ ही शॉपिंग भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, श्री कृष्ण जन्मभूमि के द्वार पे आ जाने के बाद अब आपको यहाँ पे एंट्री करनी होगी। अब यहाँ पे कुछ रिस्ट्रिक्शन रखी गई हैं। रिस्ट्रिक्शन में देखिए, आप कोई भी इलेक्ट्रॉनिक सामान अंदर नहीं ले जा सकते, like mobile phone, camera, bags वगैरह आप नहीं ले जा सकते। तो सिंपल इसके लिए आपको देखिए राइट साइड में ऑप्शन मिल जाएंगे आपको क्लोक रूम के। क्लोक रूम के अंदर देखिए आप अपने bags, jewellery, mobile phone, electronic सामान आप सबमिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो चार्जेस है वो दो रुपये जो आपका प्रति नग के हिसाब से आपको यहाँ पे चार्ज लिया जाता है, जिसमें मतलब दो रुपये आपका एक मोबाइल फ़ोन का चार्ज रहेगा। इस तरह से आपको अपने जितने भी सामान हैं, आपके बैग्स हैं, आपके मोबाइल फ़ोन, इलेक्ट्रॉनिक सामान है, ज्वेलरी आपको यहाँ पे सबमिट करा देने हैं। सबमिट कराने के बाद आपको सिंपल मेन द्वार से एंट्री लेनी है। एंट्री लेने के बाद आपको अपना जाना है अंदर। बाहर ही आप यहाँ पे अपने जूते चप्पल जो निकाल सकते हैं मंदिर के अंदर ही, उसके बाद आप एंट्री ले सकते हैं। अब देखिए एंट्री लेने के बाद आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा। मेन चीज़ है, सबसे पहले आपको यहाँ पे एक मंदिर देखने को मिलेगा, जो आपको वीडियो में दिखाया था मैंने शुरू में ही, उसी चोटी यहाँ पे देखने को मिलती है बाहर से, तो उस मंदिर को आप विजिट कर सकते हैं। साथ ही वहाँ पे आपको एक गुफा है जिसको आपको विजिट करना होता है, जिसके लिए आपको चार्ज देना होता है, जिसमें आपको टिकट परचेज करना होता है। दस रुपये का टिकट होता है। टिकट लेने के बाद आप उस गुफा को विजिट कर सकते हैं। गुफा को विजिट करने के बाद साथ ही आपको एक संग्रहालय देखने को मिलेगा, जिसमें देखिए आपके द्वापर युग, सतयुग के बारे में आपको बताया जाएगा, उसको आप देख सकते हैं। उसके बाद देखिए आपको थोड़ा अंदर जाना है। अंदर जाने के बाद देखिए आपको वहाँ पे दोबारा से एक मंदिर देखने को मिलेगा। मंदिर के साथ साथ आपको मिलेगा कारागृह, जहाँ पे कृष्ण जी का जन्म हुआ था वो कारागृह है, उसके अंदर आप विजिट कर सकते हैं। उसको विजिट करने के बाद आप जो मंदिर की टेरिस की छत है उसको भी आप विजिट कर सकते हैं, जहाँ पे आपको काफ़ी सारे चित्र लेख मिलेंगे जिनको आप देख सकते हैं। बस वहाँ पे आप कोई फ़ोटोग्राफी वगैरह नहीं कर सकते क्योंकि फ़ोन वगैरह कैमरा वगैरह कोई इलेक्ट्रॉनिक सामान अलाउ नहीं है। तो आपको ये सब आपको श्री कृष्ण जन्मभूमि के अंदर देखने को मिलेंगे। श्री कृष्ण जन्मभूमि देखने के बाद आपको वापस आना है, अपने क्लोक रूम से अपने सामान को वापस ले लेना है और अब यहाँ से आपको वापस चल देना है। तो अगर आपको भूख लग रही है तो आप श्री कृष्ण जन्मभूमि देखने के बाद आप यहाँ पे कचौड़ियाँ वगैरह या पेड़े वगैरह आप यहाँ पे खा सकते हैं। शॉपिंग भी आप यहाँ पे साथ में कर सकते हैं। शॉपिंग और खाना पीना करने के बाद अब आपको यहाँ से चल देना है अपनी नेक्स्ट मंदिर की तरफ को या नेक्स्ट गंतव्य की तरफ को, जो आपका रहेगा यहाँ पे द्वारकाधीश मंदिर। या फिर आप अगर आपने द्वारकाधीश मंदिर देख लिया है, आप डायरेक्ट यहाँ से वृंदावन भी जा सकते हैं। तो यहाँ से ऑटो लेके आप बीस रुपये का किराया लगेगा, यानी बीस रुपये पर पर्सन के किराए के हिसाब से आप ऑटो करके आप जा सकते हैं सीधा वृंदावन। साथ ही अगर आपको जाना है द्वारकाधीश मंदिर तो आपको श्री कृष्ण जन्मभूमि से एग्जिट करने के बाद मेन मेन बैरिकेड होता है जो, उससे एग्जिट करने के बाद यहाँ से आपको ऑटो मिल जाते हैं, जो कि ई रिक्शा आपके वो मिल जाते हैं, जो आपको बोलेंगे बीस रुपये तीस रुपये चार्ज बोलेंगे द्वारकाधीश मंदिर छोड़ने के। लेकिन आप थोड़ा सा आगे जाके, यानी जो आपको गोल चक्कर पड़ता है, इससे कट पे आप राइट साइड में यहाँ से आपको ऑटो मिल जाएंगे या फिर आपको ई रिक्शा मिल जाएंगे, जो आपको सिर्फ दस रुपये का चार्ज लगेगा। दस रुपये चार्ज में आपको ड्रॉप कर देंगे द्वारकाधीश मंदिर के पास, जहाँ पे आप द्वारकाधीश मंदिर जा सकते हैं। साथ में आप जा सकते हैं वहाँ पे विश्राम घाट, वहाँ पे देख सकते हैं। साथ ही वहीं पे आपको देखने को मिलेगा कंस किला। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि अगर आप श्री कृष्ण जन्मभूमि को विजिट करना चाहते हैं तो कैसे आपको विजिट करना है, क्या-क्या आपको देखने को मिलेगा कृष्ण जन्मभूमि के अंदर, साथ ही आपको रिस्ट्रिक्शन क्या है वहाँ पे, सब कुछ जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में दे दी है।